नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल Super Updates में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे जंग और पुकार फिल्म के बजट और Box Office Collection के बारे में, और साथ ही जानेंगे इस फिल्म से जुड़े कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में भी। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले जानते हैं जंग फिल्म के बजट और Box Office Collection के बारे में। जंग सन 2000 में आई एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म में जैकी श्रॉफ, Sanjay Dutt, रवीना टंडन, आदित्य पंचोली, शिल्पा शेट्टी, सौरभ शुक्ला, नीरज वोरा, जश त्रिवेदी, सचिन खेड़कर और नवीन निश्चल नजर आए थे। इस फिल्म को संजय गुप्ता ने डायरेक्ट किया था और इसे प्रोड्यूस किया था सतीश टंडन ने। और इस फिल्म की कहानी अभिनव कश्यप ने लिखी थी। इस फिल्म को कुल 255 स्क्रीन के साथ 12 मई सन 2000 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 8 करोड़ 25 लाख था और इस फिल्म ने इंडिया में 6 करोड़ अंठावन लाख कलेक्शन किया था। आपको बता दूं कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन में 78 लाख का कलेक्शन किया था, तो अपने पहले हफ्ते में 3 करोड़ 90 लाख का कलेक्शन किया था। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 11 करोड़ 40 लाख का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और फिल्म flop साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के imdb rating की तो इस फिल्म को 4.3 रेटिंग मिले और ये फिल्म उस साल की 31वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म के लिए म्यूजिक अनु मलिक ने दिए थे और इसके लिरिक्स समीर ने लिखे थे। इस फिल्म में कुल 8 गाने थे और इसके कुछ गाने अच्छे हिट रहे थे, पर फिल्म का एक गाना आयला रे लड़की मस्त मस्त, ये गाना सबसे ज्यादा पॉपुलर रहा था, जिसे अलका याग्निक और अनु मलिक ने गाए थे। तो चलिए फिल्म से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। नंबर 1, इस फिल्म में जैकी श्रॉफ की रोल के लिए पहले सैफ अली खान को लिया जाने वाला था, तो आदित्य पंचोली की रोल के लिए शरद कपूर को लिया जाने वाला था, लेकिन कुछ कारण से दोनों को इस फिल्म में नहीं लिया गया था। नंबर 2, इस फिल्म में शिल्पा शेट्टी से पहले तब्बू को साइन किया गया था, लेकिन कुछ कारण से उन्होंने ये फिल्म छोड़ दिया था। नंबर 3, इस फिल्म का टाइटल पहले खलीफे रखा गया था, लेकिन बाद में कुछ कारण से इसे बदलकर जंग कर दिया गया था। नंबर 4, इस फिल्म में रवीना टंडन से पहले ममता कुलकर्णी को साइन किया गया था, लेकिन कुछ कारण से उन्होंने भी ये फिल्म छोड़ दिया था। नंबर 5, इस फिल्म की कहानी सन उन्नीस सौ अंठानवे में आई हॉलीवुड फिल्म डेस्परेट मेजर से प्रेरित थी। अब जानते पुकार फिल्म के बजट और Box Office Collection के बारे में। पुकार सन 2000 में आई एक एक्शन थ्रिलर ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म में अनिल कपूर, माधुरी दीक्षित, सुधीर जोशी, namrata shirodkar, ओम पुरी, डैनी डेंजोंगपा, कुलभूषण खरबंदा, शिवाजी सतम, फरीदा जलाल, रोहिणी हट्टंगडी, गिरीश कर्नाड, गोविंद नामदेव, अनजान श्रीवास्तव, मुकेश ऋषि, यशपाल शर्मा, के डी चंद्रन और विजू खोटे नजर आए थे। इस फिल्म को राजकुमार संतोषी ने डायरेक्ट किया था और इसकी कहानी भी उन्होंने लिखी थी। और इस फिल्म के डायलॉग्स राजकुमार संतोषी, अंजुम राजावली और के के रैना ने लिखे थे।
इस फिल्म को सुरिंदर कपूर, बोनी कपूर और भरत शाह ने मिलकर प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म को कुल 250 स्क्रीन के साथ 4 फरवरी सन 2000 में रिलीज किया गया था। अगर बात करें बजट की तो इस फिल्म का बजट 17 करोड़ था और इस फिल्म ने इंडिया में 13 करोड़ 30 लाख का कलेक्शन किया था। आपको बता दूं कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन में तिरासी लाख का कलेक्शन किया था तो अपने पहले हफ्ते में 4 करोड़ 70 लाख का कलेक्शन किया था। अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म ने 25 करोड़ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। अगर बात करें इस फिल्म के imdb rating की तो इस फिल्म को 6.8 रेटिंग मिले और ये फिल्म उस साल की 13वीं हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म रही थी। वहीं बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म के लिए म्यूजिक ए आर रहमान ने दिए थे। इसकी लिरिक्स मजरूह सुल्तानपुरी और जावेद अख्तर ने लिखे थे। इस फिल्म में कुल 6 गाने थे और इसके सभी गाने हिट रहे थे, पर फिल्म का एक गाना एक तू ही भरोसा, ये गाना सबसे ज्यादा पॉपुलर रहा था जिसे लता मंगेशकर ने गाए थे। वहीं बात करें अवार्ड्स की तो इस फिल्म के लिए अनिल कपूर को बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला था। साथ ही इस फिल्म को best feature film on national integration का नेशनल अवार्ड मिला था। तो चलिए फिल्म से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। नंबर 1, राजकुमार संतोषी सन उन्नीस सौ इक्यानवे में सनी देओल और मीनाक्षी शेषाद्री को लेकर अजय नाम की एक फिल्म बनाने वाले थे और इस फिल्म की स्क्रिप्ट का आइडिया खुद सनी देओल का था, लेकिन राजकुमार संतोषी और मीनाक्षी शेषाद्री के बीच लड़ाई हो गई थी, इसलिए ये फिल्म को तब बंद कर दिया गया था। फिर सन उन्नीस सौ अंठानवे में बोनी कपूर ने राजकुमार संतोषी को अच्छा ज्यादा फीस को ऑफर दिया था और कहा था कि अनिल कपूर और माधुरी दीक्षित को लेकर एक फिल्म बनाओ। फिर राजकुमार संतोषी ने वही अजय फिल्म वाली स्क्रिप्ट को बोनी कपूर की फिल्म के लिए रख लिया था, जबकि वो स्क्रिप्ट का आइडिया सनी देओल का था और उनसे भी नहीं पूछा था। जब सनी देओल को ये बात पता चली थी तो वे बहुत ज्यादा गुस्सा हुए थे और उन्होंने इसके बाद कभी भी राजकुमार संतोषी के साथ काम नहीं किया। राजकुमार संतोषी को देओल परिवार अपने परिवार का एक सदस्य जैसा मानते थे, लेकिन उसी राजकुमार संतोषी ने देओल परिवार के साथ विश्वासघात किया था। नंबर 2, माधुरी दीक्षित और प्रभु देवा ने पहली बार साथ में डांस किया था। उन्होंने के सिरा सिरा वाले गाने में डांस किया था। नंबर 3, नम्रता शिरोडकर से पहले उनका रोल रवीना टंडन, शिल्पा शेट्टी और उर्मिला मातोंडकर को ऑफर हुआ था, लेकिन सभी ने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। तो दोस्तों, आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म ज्यादा पसंद आई थी और आप इस दोनों फिल्मों को 5 में से कितनी रेटिंग देना चाहोगे, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ऐसी बॉक्स ऑफिस के कलेक्शन और फैक्ट्स वाली वीडियो चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।